वो लोग रस कर रहे हैं अपन पे ग्रोजा और डीपी है और मैं अंधा फायरिंग स्टार्ट करता हूँ।
Enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man? You must be kidding.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक इंटेंस गलत सीन से भरे पड़े PUBG the mobile game play video में। और यार इसमें मतलब किस्मत इतनी ही खराब होती है ना कि भाई क्या ही बताऊँ, जहाँ पे भी जाएँगे फंस जाएँगे। खैर वो थोड़ा आगे जाके होगा, वैसे यहाँ पे भी फंसने वाले हैं, लेकिन फ़िलहाल हम नोवो आ रखे हैं और कुछ बंदे आ चुके हैं गन फाइट लेने। तो यार उठाता हूँ मैं शॉटगन।
ओ भाई।
अब यहाँ पे उतर रखी है भैया भीड़, मतलब खचाखच भर भर के बंदे उतरे हैं। लेकिन देखो सबको बाद में पेलेंगे, पहले पेटी बनाना ज़रूरी है है ना, क्योंकि जहाँ ज़्यादा भीड़ है वहाँ किल चोरी होना बहुत मामूली बात हो जाती है।
ओ भाई ये तो मेरे पीछे पड़ गया। गन वाला। साला।
अब हमारे भाई के एक बंदा पीछे पड़ जाता है कतई गन गुन लेके, है ना, पता नहीं कौन से सीजन की सौ रुपये ड्रेस थी भाई पे, कतई महँगा है ना, रॉयल पास पे दबा के पैसे फूके भाई ने। मैं आता हूँ ऊपर से भाई, इससे पहले पेटी बन जाए उसको पकड़ लेते हैं और उसकी पेटी बना देते हैं, है ना। और यहाँ पे यार कुछ बंदे मतलब यहाँ पे भी नोक नूक करके रखे थे, पता नहीं कहाँ गायब हो गए। आपके साथ भी हुआ होगा यार ऐसा कभी, मतलब बंदे नोक होते हैं और उसके बाद भाई मिलते ही नहीं है। खैर ये नोक बंदा मिल गया और ज़िंदा बंदा भी मिल गया मुझे। और जैसा कि मैं आपको बीच-बीच में बताता रहता हूं कि भैया भलाई का जमाना रह नहीं गया है अभी। मैंने देखा भैया बंदा नंगा खड़ा है ना, बिल्कुल बेचारों की तरह बैठा पड़ा है कंटेनर में। मैंने सोचा चलो छोड़ देता हूं, लेकिन भाई मैंने गोली नहीं चलाई, उसके बदले मुझे क्या मिला, मुंह पे मुक्का। ठीक है, मुंह पे मुक्का भर दिया भाई ने। उसके बाद उछल के पेल रहा था मुक्का भाई, वो तो सही टाइम पे गोलियां पेल दी मैंने, कहीं नोक नोक करके पेटी बना देता मुक्को से यार, गलत ही सीन हो जाते। खैर वो स्क्वाड पूरी खाली कर चुका हूं मैं, है ना, और तैयार हो जाओ क्योंकि किल चोरी और सांप का चक्कर मौत से टक्कर भी इधर पे ही होगा। और बस फर्क इतना होगा कि भैया बंदे ना झाड़ी में सांप नहीं बने होंगे, कंटेनरों में सांप बने बैठे होंगे। अब ये बंदा नोक होके ऊपर ही बैठा होता है ताकि नीचे जाके इसकी पेटी ना बने, और मैं ऊपर ही इसकी पेटी बना देता हूं। अब मैंने अपनी जिंदगी में ना बहुत सारे सांप देखे हैं, मतलब इतने सारे देखे कि भाई मैं गिन भी नहीं पाऊंगा। मतलब भैया ग्रोजा वाला सांप, एम टू फोर नाइन वाला सांप, ठीक है, कोई सप्रेस यूएमपी वाला सांप, लेकिन ये भाई साहब शॉटगन लेके सांप बन रखा है, वो भी कंटेनर के अंदर। मतलब भाई फटके चार हो गई थी, मैं इतना सहम गया था डर के कि मैं उसकी पेटी पे गोली चला रहा था। मतलब बंदा ठिल गया था, मैं भाई, मैं बोल रहा था यार इसको पक्का करता हूँ मैं पेटी इसकी बनी है कि नहीं, कहीं अंदर गया तो सीधा शॉटगन से पेटी बनेगी। और उसके बाद अब अपन लोग अंदर फंस गए हैं। और कभी-कभी ना जब आपकी किस्मत में ठिलना लिखा होता है ना, आप ठिलोगे ही ठिलोगे चाहे कुछ भी हो जाए। मतलब मैं यहाँ पे रुका था, दो तीन बंदे आए अंदर, है ना, बाहर भी गया, बाहर जाके भी पेला बंदों को, गन की गोलियाँ खत्म। मैं थोड़ी देर रुका कि यार बंदा आ जाएगा, अभी नहीं करूँगा रिलोड। मैंने जैसी रिलोड का बटन दबाया, बंदा अंदर घुस गया that pad और मुझे ही नॉक किया सीधा घुस के, क्योंकि वैसे मैं ही उसके मुँह के सामने था, लेकिन फिर भी यार मतलब भाई खतरनाक हेडफोन थे भाई कि यार कान बिल्कुल लगा के रखा था कंटेनर में, जैसी रिलोड की आवाज आई भाई अंदर घुस गए। खैर एक अच्छी बात यह हो गई है कि तुम्हारे भाई को ग्रोजा मिल चुकी है और यहाँ पे फ्लेयर आ चुकी है, है ना, ग्रोजा है, एम फोर भी है, काम चलाऊ गन है, बढ़िया है मेरे पे गन। लेकिन यार ड्रॉप आया है, वहाँ पे हम ना जाएँ ऐसा कैसे हो सकता है। और इतने में ही यहाँ पे एक बंदा मिल जाता है हमें जो कि बाहर बैठा पड़ा है, तो हाँ पकड़ रहे हैं इसे। अब हमारे ये भाई कतई दीवार से चिपक के कैंपिंग कर रहे होते हैं, है ना, इनकी पेटी बनाई, लेकिन देखो ना यहाँ पे फ्लेयर है ना ही फ्लेयर ड्रॉप। फ्लेयर ड्रॉप थोड़ा आगे पे, तो यार इसके टीममेट जरूर होंगे। तो मैं बोलता हूँ चलो चलते यार, मतलब वो लोग तो आएँगे नहीं क्योंकि हमने इसकी पेटी बना दी है ना, अब वो क्या कद्दू करने आएँगे इधर, तो हमें ही जाना पड़ेगा। तो मैं उठाता हूँ ये गाड़ी, जो कि सही है यार अपने पे गाड़ी तो है कम से कम, गाड़ी उठाता हूँ, जा ही रहा होता हूँ। और अब आपको पता चलने वाला है यार कि मिलिट्री रैली मुझे बहुत ही खतरनाक क्यों लगता है, मतलब गलत सीन यहाँ पे दबा के होते हैं बहुत।
स्टेशन। वो लेटा हुआ।
अब यहाँ पे आधी दुनिया जिंदा है इस मैच में, लेकिन हमारे भाई को सांप बनना है अभी से ही। न जाने क्यों वहाँ पे लेटा पड़ा था वो, अच्छा हुआ गाड़ी से आए, नहीं तो सीधा पेटी बनती।
मतलब इन लोगों की पूरी स्क्वाड बाकी थी। ठीक है, एक बंदे की पहले पेटी बना दी, ये फिर भी तीन बंदे ज़िंदा थे। क्या कर रहे भाई, एक बंदा सांप बना पड़ा है है ना, उसे पता था यार हम लोग उधर है, उसके टीममेट की उधर पे ही पेटी बनाई, लेकिन हमारे भाई यहाँ पे लेट चुके थे ताकि हम पैदल आए, और पैदल आते ये बंदा झट से उठे। यार मुझे नहीं लगता ये उठ के करता यार, ये घिसड़ता साइड में फिर पेटी बनाता। गिल्ली सूट वगैरह भी था भाई पे यार, बहुत ही खतरनाक। मतलब मिलिट्री बेस में ना बहुत ज्यादा होते हैं ये सांप का चक्कर, मौत से टक्कर हद से ज्यादा देखने को मिलता है मिलिट्री में। खैर उसके बाद मैं ये गिल्ली सूट ले लेता हूँ, है ना। और देखने वाली ये बात है कि अपने को ए डब्ल्यू एम अभी तक नहीं मिली है, तो मैं क्या करता हूं, एक और बार फिर से दोबारा से फ्लैट ड्रॉप पे रस मार देता हूं। मतलब यहाँ पे बंदे बैठे पड़े हैं और हम आ गए हैं मुंह और डीपी उठा के।
हाँ।
अब देखो इस बार मैं उस बंदे पे एक गोली तक नहीं चिपका पाया। मतलब भाई बिल्कुल जोश में होंगे और दोबारा पीक करेंगे, और दोबारा पीक में यार गड़बड़ होगी। अब देखो बंदा नॉक हो चुका है, रस करने वाले हैं, और आपको यार पता होना चाहिए क्या होने वाला है। ठीक है, मुझे कमेंट में जरूर बताना कि आगे क्या होने वाला है। आपको पता होगा यार, अभी तक तो पता जरूर होगा, कमेंट जरूर करना।
ओ। अबे कैंपर तेरे सामने। भाई। भाई तू जब गाड़ी में बैठ रहा था कैंपर नहीं देखा तुझे?
और जिस जिसने भी गलत सीन लिखा है ना भाई, यार मजा आ गया, समझ गए हो तुम क्या होता है मेरे साथ, है ना। आपको भी पता है यार कि ज्यादातर मेरे साथ क्या होता है, गलत सीन। देखो यहाँ पे नो किया था, गाड़ी ठुकी थी, मैंने बोला यार ये बंदे गाड़ी फोड़ देंगे, हम ऊपर नहीं जा पाएंगे, घंटों तक यहीं रुकेंगे। तो मैं गाड़ी को पीछे हटाता हूँ और मैं धैड़ पैड़ गाड़ी में बैठता हूँ। पता चलता है ये यहाँ पे जहां पे मेरा टीममेट बैठा है ना, वहां पे बंदा कैंपिंग बिछा के बैठा होता है। मुझे तो दिखता भी नहीं भाई, मैं सीधा गाड़ी में बैठता हूँ, गेट इन का बटन दबाता हूँ और गाड़ी पीछे करता हूँ और उतरते ही जो ही गोलियां पड़ती है मुझे। खैर यहाँ पे जैसे तैसे करके बच गए। तो यार अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को पेला नहीं तो यार पेल दो लाइक के बटन को। मजा आ गया यार, मतलब अभी भी जिंदा हूं, मुझे लग नहीं रहा था जिंदा रहेंगे अभी तक, लेकिन हाँ अभी भी जिंदा है तो क्यों ना एक और भले ड्रॉप पे रस कर दें। और मैं बंदे पेलने जा रहा हूं यार, आप लाइक के बटन को पेल के नीला टैप कर दो। और अभी तो यार शांति का माहौल लग रहा है, लेकिन कब तक, है ना, नहीं रहेगी यार शांति देर तक, बहुत ही जल्द यहां पे भी गलत सीन होने वाले हैं।
अब यहाँ पे मैं ज्यादातर पीक करके बैठा रहता ना, मैं सीधा नॉक होता। मतलब उस एक खिड़की से दोनों बंदे एक ही खिड़की पे मुँह डाल रखा है दोनों ने, ठीक है। मतलब मुझे नहीं पता उन्हें कुछ दिख भी रहा होगा कि नहीं, लेकिन यार मुँह दोनों भाई एक ही खिड़की पे डालेंगे। तो मैं गाड़ी डाल देता हूँ इनके घर पे। और यहाँ पे भी एक पूरी स्क्वाड बैठी पड़ी होती है, मतलब दो बंदे ऊपर नोक थे, एक इसको इसकी पेटी बना दी, और यार अभी पूरी टीम नहीं ढीली है तो मतलब तीन बंदे अभी भी जिंदा हैं और इस घर के अंदर बैठे पड़े हैं। तो देखो यार मुझे नहीं पता क्या सीन होंगे ऊपर जाके, है ना, कहाँ पे कैंपिंग बिठाई होगी इन्होंने। तो मैं क्या करता हूँ यार, फुल बूस्ट पेल देता हूँ। हमारे भाई मोली से एक और बंदा नॉक कर देते हैं, लेकिन क्योंकि मोली बिल्कुल सामने ही अपने, तो यार रस नहीं कर सकते अभी। और क्योंकि अब नेट बर्बाद करना चालू कर ही दिया है तो इस वाले को भी बर्बाद कर देते हैं। और यार मैं सही बता रहा हूं, मुझे लग नहीं रहा था ये नेट फटेगा, क्योंकि कभी फटते नहीं है मेरे नेट, लेकिन हाँ अब अंधा रस करेंगे। और मैंने कई चीजें देखी है, मतलब बंदे यूएमपी यूज करते हैं, ठीक है, बंदे भैया ऊजी ऊजी लेके घूमते रहते हैं आखिरी मैच तक, है ना, आखिरी टाइम तक। लेकिन ये भाई ये अनोखा बंदा था, ये बंदा अलग था बिल्कुल। भाई पे सिर्फ और सिर्फ एसएलआर होती है। मतलब अब ये कौन सा चैलेंज चुलेंज कर रहे थे यार मुझे नहीं पता, लेकिन ग्रोजा के सामने एसएलआर यार हलवा थोड़ी चल रहा है यहाँ पे।
कोई आया?
अब देखो मैं इस मैच में चार फ्लैट ड्रॉप पे अटैक कर चुका हूं, ठीक है, सबकी पेटी बना दी है, लूट लिया है, लेकिन मेरे पे अभी तक एडब्ल्यूएम नहीं है। लेकिन वो जो मेरे सामने है बंदा यार वो एडब्ल्यूएम पटका रहा है।
अबे नहीं यार।
अब देखो भाई पे स्नाइपर तो है ही है, लेकिन यार वो बंदा ना स्नाइपिंग भी जहर कर रहा है। मतलब एडब्ल्यूएम के हेडशॉट हेडशॉट पटका के रखे भाई ने। और अभी इतना ही नहीं यार, आगे आगे देखो भाई पेल के रखता है वो बंदा, है ना। और यार एक हम हैं, मतलब चार चार फ्लैट ड्रॉप पे रस कर दिया है, अंधा ठिलते ठिलते बचे हैं, चारों के चार बार ठिलते ठिलते बचे, उसके बाद भी एडब्ल्यूएम नहीं है। मतलब ग्रोजा मिल गई बढ़िया है, लेकिन यार एडब्ल्यूएम भी तो चाहिए जिंदगी में। और उतने में ही ये लोग आगे रस करते हैं हम पे।
और मैं कभी नहीं समझ पाऊँगा यार कि लोगों की दुश्मनी क्या है गाड़ियों से। मतलब वो बेचारी गाड़ी जिस पे भी ये बंदा गोली पेल रहा है यार, क्या बिगाड़ा उसने, क्यों गाड़ी की पेटी बनाई जा रही है और ये आगे रस कर रहे हैं हम पे। और अब पहले मैं थोड़ा सा खुश होता हूँ कि यार ठीक है, काफी आगे आ गए थे, लेकिन हम रिवाइव हो चुके हैं तो बंदे वापस भग रहे हैं, तो अपने पे भी मौका मिल जाएगा जोन में घुसने का, है ना। कुछ ना कुछ जुगाड़ तो भिड़ाए लेंगे, घुसी देंगे और घुसा ही देंगे गाड़ी को जोन में। लेकिन यार इतने में क्या होता है, वो बंदा मुझे फिर से दिखता है पेड़ के पीछे। मैं बोलता हूँ यार चाहे कुछ भी हो नोक मत होना, और ये होता है उतने में ही,
नहीं यार।
और वो बंदा दोबारा से फिर से हेडशॉट पेल देता है। और यार जिस हिसाब से वो चला रहा है ना, मुझे नहीं लगता ये गलती से लग रहा है भाई, कतई तगड़ा स्नाइपिंग कर रहा है। तो देखो अब जोन भी आ रहा है, अपन जोन में भी नहीं है, गाड़ी की भी फाड़ दी है बंदों ने, तो गाड़ी है कि नहीं वो मुझे नहीं पता होता इस टाइम। और सामने से ये रस भी कर रहे होते हैं, ठीक है, वो सब बढ़िया है। ऊपर से इन लोगों ने स्मोक भी बना दिया है, लेकिन देखो यार तुम्हारा भाई स्मोक में एडजस्ट बढ़िया कर लेता है, कभी-कभी गलती से हो जाता है। लेकिन हाँ वो लोग रस कर रहे हैं, अपन पे ग्रोजा और डीपी है, और मैं अंधा फायरिंग स्टार्ट करता हूं। और यार मुझे नहीं पता क्यों, लेकिन अभी भी हम दोनों के दोनों जिंदा हैं, ठीक है। और यार इस स्मोक में एडजस्ट के लिए यार एक लाइक तो बनता है यार, तो अगर आपने अभी तक लाइक के बटन को ब्लू नहीं किया है तो यार यही टाइम है, यही मौका है। ये जो नीला जोन मेरी हेल्थ को खा रहा है ना, जो मेरी पेटी बनाना चाह रहा है, इसकी तरह आप लाइक के बटन को कर दो, बिल्कुल पेल के रख दो यार, मुक्का मुक्का मार दो, बस स्क्रीन मत तोड़ना, नीला कर दो। खैर यहाँ पे एक गाड़ी होती है अपने पे, है ना, मतलब एक पे तो गोलियाँ पेल के राख कर दी इन्होंने, लेकिन एक होती है तो इसे उठा के धैड़ पैड़ पहुँचते जोन में। और ये सैक दिखता है तो मैं बोलता हूँ यार चाहे कुछ भी हो घुस जाओ इसके अंदर। और मैं बैंडेज पोतता हूँ क्योंकि मैं बहुत कंजूस हूँ, है ना, मतलब देखो यार अभी अच्छा खासा टाइम है, टाइम भी फोड़ना है। तो हाँ बैंडेज पोतता हूँ, धैड़ पैड़ हीलिंग पूरी होती है और गाड़ी उठा के निकलने की कोशिश करते हैं हम। और हमारे साथ साथ कुछ और बंदे भी निकलने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन बस फर्क इतना होता है कि कुछ बंदे सांप बने हैं, कुछ बंदे भग रहे हैं। और एक सांप को देख लेता हूं मैं तो यार इसकी पेटी जरूर बनाएंगे। और इस सांप की न जाने कितने जन्मों की तपस्या मैं अभी खत्म कर देता हूं, है ना। कुछ ही सेकंड में सीधा पेटी बना दी। मतलब देखो सामने घर है, ठीक है, सामने घर है, सामने गाड़ी है, लेकिन नहीं, सांप ही बनना है भाई ज़िंदगी में, पता नहीं क्यों। और उसके बाद पेटी भी बन जाती है यार मतलब क्या फ़ायदा। उससे बढ़िया यार घर पे आके लेट ही जाते, कम से कम गोली तो चलाते, है ना। गोली चला के ठिलना यार वो ज़्यादा बढ़िया है ऐसे लेट के ठिलने से। खैर उसकी पेटी बना दी और एक आध बंदे अभी भी हैं, वो ए डब्ल्यू एम वाला यार अभी भी ज़िंदा है।
यार ये मत लगे मैं उसे मारना है।
अब वो ए डब्ल्यू एम वाला यार चाहे कुछ भी हो, जहाँ पे भी हम जा रहे हैं ना वहीं पे पहुँच जा रहा है। मतलब वो फिलहाल अभी इस बंदे को मार रहा था जो भग के आ रहा था। मैंने पहले ए डब्ल्यू एम वाले की गोली पे ली, मैंने बोला यार ये हमें तो नहीं मार रहा था, मैं पीछे देखता हूँ एक बंदा भग के आ रहा होता है। तो हाँ उसकी भी पेटी बन चुकी है मेरे ख्याल से। वो और ये सांप वाले भाई दोनों भाई भाई थे एक ही टीम में, तो दोनों की पेटी बन चुकी है। अब हम गाड़ी से आगे बढ़ रहे हैं और यहाँ पे मैं एक गलती कर देता हूँ, वो है कि ये जो ये वेयर हाउस है ना, ये वेयर हाउस के नाम में ये जो धब्बा है, यहाँ पे गाड़ी रोक देता हूँ। तो हाँ यार यहाँ पे ही होंगे जो भी गलत सीन होंगे, और याद रखना मैंने स्मोक में एडजस्ट किया था तो वो मेरे साथ भी होगा। और यहाँ पे हम लोग आते ही कतई तोड़ फोड़ गोलियाँ पेलते हैं, है ना। मतलब वो एक की तो पेटी बना दी, एक गिल्ली सूट वाला यार नीचे भग लिया, मतलब मैं उसे पेलता, लेकिन देखो स्मोक में एडजस्ट हो गया है तो यार झाड़ी में एडजस्ट नहीं हो पाया इस मैच में। खैर वो वहीं पे जिंदा होगा, है ना। ये लोग अब सीन क्या होता है, मेरे लेफ्ट में बंदे हैं, ये जो पहाड़ टैप है यहाँ पे बंदे बैठे पड़े हैं, और मेरे राइट में एक महँगा स्क्वाड हाउस है। मतलब बिल्कुल मजा आ जाता है यार वहां पे कैंपिंग, मतलब वहां पे होल्ड करके मजा टैप आ जाते हैं। तो हाँ वहां पे पूरी एक स्क्वाड बैठी पड़ी है, मेरे लेफ्ट में बंदे हैं, आगे गिली सूट वाला है और पीछे भी बंदे हैं, और हम लोग फंस चुके हैं दोनों के दोनों। खैर अभी कैसे तैसे करके यार यहाँ पे जिंदा रहने की कोशिश करेंगे, और उतने में ही एक लेफ्ट में बंदा दिखता है। अब एक बंदे को मैं लेफ्ट में नॉक तो कर देता हूं, लेकिन हम उसका और उसकी टीम का फिलहाल कुछ भी नहीं उखाड़ सकते, है ना। क्योंकि देखो मेरे राइट में भी बंदा है, एक बंदा वो जो सैक है छोटा सा नकली सैक, उसके अंदर आके घुस चुका होता है। और यहां से मैं ओपन में जाऊंगा लेफ्ट में यार, उसके तीन चार पता नहीं कितने बंदे होंगे, सब के सब हमारी पेटी बना देंगे। खैर अपन लोग अभी ज्यादा कुछ कर नहीं सकते सिवाय इंतजार करने का, है ना। अब वो लोग क्या करेंगे, देखो वेयर हाउस है, वेयर हाउस का मुंह इतना बड़ा बड़ा, ये दरवाजे हैं यार, दरवाजा बोलने में भी शर्म आ रही है मुझे। यहाँ पे नेट करते हैं लोग, जब भी रस होता है एक ना एक नेट जरूर आता है, और यहाँ पे भी वही होता है।
भाई नेड कर दिया रे बंदे। वाह
तो अब यहाँ पे मैं ही बचा हूं और टाइम आ गया है कलच कुलच करने का, मतलब ग्रोजा यार करेंगे कलच।
कहाँ से आ रहा है?
हाँ?
अब ये गलत तो हो जाता है, लेकिन उतने में ही हमारे भाई को घर पे बर्तन मांजने का बुलावा आ जाता है। और देखो स्क्वाड हाउस में भी गोलियाँ चल रही है। अब हमारे टीममेट ने माइक बंद कर दिया है है ना, क्योंकि यार पीछे से डंडे पड़ रहे हैं भैया, कल के बर्तन नहीं मांजे और पबजी खेलने बैठ गए, तो हाँ यही होगा। तो देखो अब जो भी करना है यार, मैं ही बोलने वाला हूँ ना, मैं ही बकवास कर रहा था वैसे भी पहले से, और मुझे ही आगे बकवास करनी होगी। मेरे ख्याल से भाई ने हेडफोन भी हटा दिए, बस खेलने के लिए खेल रहे हैं। तो दिक्कत हो चुकी है, आगे स्क्वाड हाउस में तीन बंदे बाकी हैं, उन्होंने एक और बंदे को पेल दिया और आज आपको पता चलेगा कि क्यों मैं नेट से नफरत करने लगा हूं। अब देखो एक बात ध्यान पे रखना कि उस बंदे को मैंने ग्रोजा की एक आध गोलियां भी मारी हैं, ठीक है, ये बात ध्यान में रखना। और ये चीज ना मैं पचास बार देख चुका हूं और मुझे अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है। आओ जरा स्लो मोशन में देखते हैं। उस बंदे को एक आध गोली लगी है ग्रोजा की, मैं नेट करता हूं, ठीक है, नेट गया, देखो किधर फटता है, ठीक है, नेट फटता है, धुआं भी आता है भाई उसके पीछे, बिल्कुल ठीक वहीं पे, उसी खिड़की पे, खिड़की नहीं है वो, उसी छत के छज्जे पे यार, ठीक वहीं नेट फटता है, बंदा नॉक नहीं हुआ, नॉक नहीं हुआ भाई बंदा। और उसके बाद किस्मत देखो, जून में भगता हूं मैं, समोक है, मुझे कद्दू कुछ नहीं दिख रहा, लेकिन यार एकेएम वाला भाई यार कतई समोक में एडजस्ट करने में उस्ताद है भाई, समोक में दोनों को पेल देता है, ठीक है, सिर्फ मुझे पेलता तो सही था यार, हमारे भाई को भी पेल देता है और कर लो कद्दू चिकन, ठीक है। और आप बता देना यार यहां पे मेरी क्या गलती थी, मतलब ठीक है ऊपर में भगा ये सब हटाओ, नेड में कहां कमी रह गई, कहां कमी रह गई मेरे नेड में। कुक करना था कुक कर दिया, पीक करके फेंकना था पीक करके फेंक दिया, पहले से डैमेज भी दे दिया, क्योंकि मुझे अपने नेडों पे बिल्कुल भरोसा नहीं है, इसलिए मैंने ग्रोजा से डैमेज भी दिया बंदे को। उसके बाद भी बंदा नहीं ढिला, तो यार क्या ही करा जा सकता है। खैर वो सब छोड़ो भाई लोग यार, देखो जब किस्मत में पेटी बनना लिखा हो ना यार तो पेटी बनेगी, चाहे आप कुछ भी कर लो, कुछ भी कर लो, जब लिखा होता है ना यार तो वही होता है। खैर आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते लाइक के बटन को पेलना मत भूलना यार, मतलब देखो ऐसी ऐसी बहुत दुख हो रहा है, मतलब तीस किल से ऊपर करके जब आप नहीं जीत पाते ना, दिल पे दर्द होता है, मजाक नहीं कर रहा, दिल पे दुखता है भाई, दर्द होता है बहुत, टूट के चार हो जाता है दिल। तो यार लाइक के बटन को पेल देना यार, खुशी टाइप मिलेगी। और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब, और भी ऐसे गलत सीन और सस्ती कमेंट्री के लिए।